सब्सक्राइब कीजिए Technow Review चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हिंदी टेक्निकल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? Technow Review में आपका स्वागत है। और दोस्तों xiaomi का जो सबसे पॉपुलर सीरीज़ है, मतलब सबसे पॉपुलर जो फ़ोन सीरीज़ है वो है Redmi Note series. और दोस्तों Redmi Note seven और Note eight Pro बहुत ही पॉपुलर रहा है, बहुत ही बढ़िया स्पेसिफिकेशंस और एग्रेसिव प्राइसिंग में। पर अभी इस साल में Redmi Note series में आने वाला है Redmi Note nine और Redmi Note nine Pro। और मैं आपको पहले बता दूं कि Note nine Pro already China में सर्टिफाइड हो गया है। और यस, जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि Note nine Pro हमें बहुत ही जल्दी मिलने वाला है। तो आज इस वीडियो में चलिए बात कर लेते हैं Redmi Note nine Pro के बारे में, इसमें क्या क्या हमें देखने को मिल जाएगा और अभी तक हमें जो लीक्स और इन्फॉर्मेशन पता चला है Redmi Note nine Pro के बारे में, आज इस वीडियो में चलिए हम उसे देख लेते हैं। तो चलिए वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए देख लेते हैं upcoming Redmi Note nine Pro। दोस्तों अगर सबसे पहले हम देख लेते हैं इस फोन का डिजाइन, तो यहाँ पर Redmi Note seven Pro या फिर Note eight Pro की तरह हमें एक बार फिर से देखने को मिल जाएगा ग्लास बॉडी और अगेन हमें एक प्रीमियम बिल्ड के साथ Redmi Note nine Pro देखने को मिल जाएगा। पर दोस्तों सामने की तरफ इस बार हमें वाटर ड्रॉप नॉच देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि डिस्प्ले के ऊपर हमें इस बार पंच होल कटआउट देखने को मिल जाएगा। पर दोस्तों यहाँ पर xiaomi fans के लिए एक डिसअपॉइंटमेंट जैसा कुछ है क्योंकि अगेन हमें Redmi Note nine Pro में AMOLED display देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, अगेन हमें I P S L C D panel he Note nine Pro में देखने को मिल जाएगा। नाउ अगर कैमरास की बात करें तो यहाँ पर कुछ चेंजेस हमें देखने को मिलेगा। जी हाँ, आपको सेम अगेन जो क्वाड कैमरा सेटअप हमने दूसरे मिड रेंज फोन्स में देखा है, जैसे सिक्सटी फोर मेगापिक्सल की प्राइमरी सेंसर वगैरह, eight megapixel ultra wide angle lens, macro sensor, वही सेम कैमरा सेटअप हमें Note nine Pro में भी देखने को मिल जाएगा। पर जो चेंजेस यहाँ पर होगा वो है कि Poco x to की तरह इस बार हमें सिक्सटी फोर मेगापिक्सल जो Note nine Pro में देखने को मिलेगा उसमें xiaomi use करने जा रहा है Sony का latest I M X six eight six sensor. और अगर हम फ्रंट फेसिंग कैमरा को देखते हैं तो यहाँ पर हमें अगेन ट्वेंटी मेगापिक्सल की एक फ्रंट फेसिंग सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। पर दोस्तों जैसे मैंने ऑलरेडी बताया आपको, इस बार हमें वाटर ड्रॉप या फिर डॉट नॉच स्टाइल का नॉच नहीं मिलेगा, यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगा एक पंच होल डिस्प्ले। अगर बात करें परफॉर्मेंस की या फिर क्या सी पी यू और जी पी यू सेटअप हमें इस फोन में देखने को मिलेगा, दोस्तों यहाँ पर ये एकदम कंफर्म्ड है कि Note nine Pro में हमें देखने को मिल जाएगा Snapdragon seven twenty G C P U। और मैं ऐसा कह रहा हूँ कि ये कंफर्म्ड है क्योंकि यहाँ पर मनु कुमार जैन ने ट्वीट किया था कि स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी के साथ एक फ़ोन लॉन्च होने वाला है। और दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि note nine Pro में हमें स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी ही देखने को मिल जाएगा। पर यहाँ पर अगर हम बैटरी या फिर चार्जिंग की बात करें तो यहाँ पर हमें Note nine Pro में देखने को मिल जाएगा four thousand five hundred M H की बैटरी। उसके साथ दोस्तों काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि इस बार हमें बॉक्स के अंदर ही एक थर्टी थ्री वाट की चार्जिंग देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इस पिक्चर के हिसाब से जैसे आप देख सकते हैं कि Xiaomi thirty three वाट का चार्जर एक फ़ोन के साथ लाने वाला है। तो यहाँ पर भी अगेन काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि Note nine Pro में हमें वही थर्टी थ्री वाट का चार्जर बॉक्स के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों एंड्रॉइड वर्जन की बात करें तो मैं आपको ये बता दूं कि बहुत ही जल्दी चाइना में लॉन्च होने जा रहा है M I U I twelve और यहाँ पर बताया जा रहा है कि Note nine Pro के साथ M I U I twelve आने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, जिसके साथ अगेन आपको मिल जाएगा एंड्रॉइड टेन की अपडेट। तो दोस्तों फाइनली अगर हम देखते हैं Note nine Pro की लॉन्च डेट और प्राइस के बारे में, तो ये मैं आपको पहले बता दूं कि Xiaomi एक साल में दो बार फोन लॉन्च करता है। तो यहाँ पर Note nine Pro का ऑफिशियल लॉन्च डेट अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है, पर दोस्तों यहाँ पर भी अगेन काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। अगर हम दूसरे नोट सीरीज लाइनअप को देखते हैं तो फरवरी के एंड में एक चांस है Note nine Pro आने का, पर इन my opinion फरवरी के एंड में Note nine Pro नहीं आएगा। मिड मार्च मतलब मार्च के मिडिल या फिर एंड में हमें Note nine Pro देखने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। और अगर प्राइसिंग की बात करें तो ऑब्वियसली बहुत ही अग्रेसिव प्राइसिंग होने वाला है इस फोन का। दूसरे नोट सीरीज लाइनअप की फोन्स को अगर देखते हैं तो अगेन यहाँ पर हमें Note nine Pro near to fifteen thousand के आसपास ही देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों पोको वन ट्वेंटी हर्ट्ज की डिस्प्ले दे रहा है सिक्सटीन थाउजेंड में, उसके साथ Realme six Pro का भी लॉन्च बहुत ही जल्दी होने वाला है। तो इन सारे फोन्स को देखने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि Xiaomi इस बार Note nine Pro के साथ बहुत ही बढ़िया एक सरप्राइज हमें देने वाला है। और नाउ आप हमें नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं कि आपको क्या लगता है Note nine Pro के बारे में, क्या उसके साथ हमें AMOLED display मिलेगा, क्या उसके साथ हमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले मिलेगा, आपको क्या लगता है हमें जरूर बताएं नीचे कमेंट्स में। और यही था आज के वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी के साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में।